Cultural differences in cognitive style. हमने ये देखा था कि कॉग्निशन का मतलब है इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करना और समझना। कुछ रिसर्चर्स थे विटकन और उनके कुलीग, उन्होंने कहा कि कुछ लोग फील्ड डिपेंडेंट होते हैं और कुछ फील्ड इंडिपेंडेंट होते हैं। जो फील्ड डिपेंडेंट होते हैं वो अपने इर्द गिर्द के माहौल के हिसाब से चीज़ों को समझते हैं और उससे डिफ़ाइन करते हैं कि ये चीज़ कैसी है। तो जिस माहौल में होंगे उसकी रेलेवेंस से वो अपना नतीजा निकालते हैं और चीज़ को समझते हैं। यानी वो अपने में और दूसरों में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं करते और दूसरों के नॉलेज को, दूसरों के सोचने को और दूसरों के करने के तरीके को अहम समझते हैं। ये जो बहुत सी स्टडीज़ हैं जो फील्ड डिपेंडेंस पे हुई हुई हैं वो Culture Psychology के हिसाब से बहुत रेलेवेंट है। ऐसे कल्चर जो हमने पहले पढ़ा था जो इंटरडिपेंडेंट है वो फील्ड डिपेंडेंट भी होते हैं, यानी वो अकेले चीज़ को नहीं देखते, उस चीज़ के इर्द गिर्द जो कॉन्टेक्स्ट और फील्ड होता है उसके हिसाब से उस चीज़ को देखते हैं। ठीक, पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा लोग ये इस्तेमाल करते हैं, ये तो डिपेंड करता है, ये तो डिपेंड करता है। हम हर चीज़ को किसी चीज़ पर डिपेंड करते हैं कि अगर ऐसा है तो फिर ऐसे होगा और अगर ऐसा इसके इर्द गिर्द कुछ और है तो वहाँ के माहौल में इस तरह होगा। हम फील्ड डिपेंडेंट हैं क्योंकि हम इंटर डिपेंडेंट कल्चर हैं। फील्ड इंडिपेंडेंस और फील्ड डिपेंडेंस क्या होती है? जो फील्ड इंडिपेंडेंट लोग हैं वो चीज़ को खुद एक्सपीरियंस करते हैं एक सेपरेट चीज़ के तौर पे लोगों से हटा के कि ये मैं इस चीज़ को देख रहा हूँ, लोगों को नहीं देख रहा जिनकी तरफ से आई है। ठीक, कहा क्या गया है, किसने कहा है, ये नहीं। अच्छा, अब वो अपने इंटरनल रेफरेंस यानी अपनी सोच पे बिलीव करते हैं और उसके ऊपर रिलाई करते हैं, और वो अपनी रिलेशनशिप्स में, अपने रिश्तों में काफ़ी ऑटोनोमस यानी आज़ाद ख्याल होते हैं, यानी आज़ाद होते हैं। वो ख़ुद फैसला करते हैं रिश्तों के बारे में, ना कि उनके इर्द गिर्द के लोग फैसला करें। जो फील्ड डिपेंडेंट लोग हैं वो आजकल की टर्मिनोलॉजी में वो उनकी जो रीजनिंग है वो लोगों से जुड़ी होती है कि इर्द गिर्द के लोग क्या सोचते हैं, तो वो ऑटोनोमस नहीं होते, आज़ाद नहीं होते अपनी चीज़ों को समझने में। ये जो कॉग्निटिव स्टाइल है कि आप चीज़ों को अलग से देख रहे हैं या उसके इर्द गिर्द के फील्ड के रोशनी में या उसके अंदर रख के देख रहे हैं, ये इसमें लोग कल्चरली फ़र्क होते हैं। बेरी ने 1976 में एक स्टडी की थी और पायनियरिंग इसलिए कहा जा रहा है कि पहली स्टडी थी जिसमें उन्होंने 18 सोसाइटीज़ से डाटा इकट्ठा किया, वेस्ट अफ्रीका से लेके नॉर्दर्न कनाडा और ऑस्ट्रेलिया तक, और उसमें तीन इंडस्ट्रियलाइज सोसाइटी के ग्रुप थे जहां इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है।
अब उसने डेटा जो लिया है वो ह्यूमन रिलेशंस एरिया फाइल है जो बनी होती है पहले ही, जब हम सर्वे वगैरह करते हैं ना, मरदमशुमारी वगैरह करते हैं, तो उसने इंफॉर्मेशन को कोड किया। उसने एक इकोलॉजिकल सर्कमस्टांसेस देखे, इन्वायरमेंट क्या है, माहौल क्या है, मौसम क्या है, बारिश कितनी है, खुश्क है, गर्म है, मरतूब है, इकोलॉजिकल ग्रीनरी कितनी है, और कल्चर आपका क्या है, ठीक है, आप किसी भी मुल्क में रह रहे हैं लेकिन आए कहाँ से। और उसने ये देखा कि कल्चर रिलेशन यानी कोई भी कल्चर ना होना किसी के अंदर, क्योंकि वो बदल चुका है अपना कल्चर, तो ना असल वाला रहा है ना नया वाला भी लिया है। तो जब एक छोटा ग्रुप किसी बड़े ग्रुप का हिस्सा बनता है तो उसके अंदर ये प्रोसेस जो है इकोलॉजिकली किस तरह से होता है। तो उसने ये कहा कि क्या इको कल्चरल मॉडल दुरुस्त है। उन्होंने ये कहा कि जो कॉग्निटिव स्टाइल्स हैं ना, वो कॉग्निटिव डोमेन्स में भी और सोशल डोमेन्स में भी हम जो टेस्ट इस्तेमाल करते हैं उसके ज़रिए समझ सकते हैं। उसने जब उनको वो टेस्ट दिए, उनसे एनवायरनमेंट की बातें पूछी, उनसे उनकी सोशल रिलेशंस की पूछी, तो उसने ये नतीजा निकाला कि इको कल्चरल मॉडल दुरुस्त है, जिसमें आपके इन्वायरमेंट, जिसमें आपकी ज्योग्राफी भी है, आपकी ग्रीन इन्वायरमेंट भी है, आपका क्लाइमेट भी है, आपका सोशल स्ट्रक्चर, लोग मिल के रहते हैं या अलग अलग रहते हैं, कल्चरल प्रैक्टिस, ये कॉग्निटिव स्टाइल से बहुत हद तक जुड़ा हुआ है। किसी ऑब्जेक्ट को अगर आप वहाँ से निकाल लें जहाँ पे वो ओरिजिनली था, जैसे टोस्टर को किचन से निकाल लें और दफ्तर में रख दें, ये उसका ओरिजिनल कॉन्टेक्स्ट था। इंसान भी अपने ओरिजिनल से हट के किसी और कल्चर में रहने चले जाते हैं। जब ऑब्जेक्ट को उसके इर्द गिर्द की फील्ड से हटाएं तो जो यूरोपियन अमेरिकन्स थे उन्हें कोई मुश्किल नहीं होती थी कि ये तो मैं पहचान रहा हूँ कि ये क्या चीज़ है, चाहे वो उसको अकेला दिखाएं या कोई नया बैकग्राउंड में रख के दिखाएं। जबकि जो एशियन है उनको मुश्किल होती थी किसी चीज़ को पहचानने में जब वो किसी नए बैकग्राउंड में रख के उन्हें दिखाई जाती थी। मसलन फ़र्ज़ करें ढोलकी है, तो वो जिस बैकग्राउंड में होगी उसमें लोग बैठे होंगे, कोई शादी का माहौल होगा, लेकिन अगर उसमें से निकाल के कहीं रखती तो वो उसको पहचानने में उतनी तेज़ी नहीं होती थी। जबकि यूरोपियन अमेरिकन्स को जो है वो उसको ज़्यादा आसानी से पहचान लेते थे कि अच्छा ये तो फ़लाँ चीज़ है। तो वो कॉग्निटिव स्टाइल और जो है वो आपका इको कल्चरल मॉडल है, आपका माहौल, आपके इन्वायरमेंट, आपका क्लाइमेट और आपका कल्चर, उससे आपके सोचने का और चीज़ों को समझने का और पहचानने का जो स्टाइल है वो डिटरमिन होता है।